Hello दोस्तो, इस वीडियो में हम सिखेंगे कंप्यूटर में actually किसी भी फाइल को डेक्स्टॉप पर कैसे लाएं, ठीक है? अनस्ता दोस्तो राम जी टेक्निकल चनल में आप सभी का स्वागत है, मैं हूँ राम की परजाबती आई ये वीडियो सुरू करते हैं तो आपने देखा होगा कि किसी के कंप्यूटर पर ये कितनी सारी फाइले यहां पर पड़ी होती हैं जिमें से आटोमेटिक फाइले होती हैं कुछ जब आपका पीसी जो है उसको जैसा कि माल जीए कि यहां पर यह यहां पर दिखिये सबसे पहले आपको यहां पर जो वाज़ो में स लिएकन है इस पर क्लिक करना है और यहां पर आपको क्लिक करना है यदि आपके कंप्यूटर में लिएक configurator 10 है तो आप यहां पर अपर दीस पीसी ट्याइप करेंगे जैसे आप यहां पर इस PC टैप करेंगे तो यह जो चीज़ है वह आपको यहां पर दिखेगा ठीक है मैं इसलिए बता रहा हूं कि पर लोगों के कंप्टर पर इस PC आईकोन नहीं रहता है तो इसलिए मैं बता रहा हूं कि आपको यहां पर सर्च करना है या फिर आप माई कंप्यूटर सर्च करके आप वहां पर जा सकते हैं आप चाहे तो File Explorer open कर सकते हैं Windows 11 के case में यहाँ पर File Explorer एप दिया गया है तो इसको में open कर लेता हूँ इसको बढ़ा कर लेता हूँ और यहाँ पर आपको this PC, desktop, document, download सब मिल जाएगा माल जे कि हमें जो है इस पिक्चर वाले folder में यह जो File है यह जो है यह जो है यह जो है यह यह साप्टवेर यह एप की File है इसे हमें desktop पर भेजना है इस पर क्लिक करेंगे इस पर right क्लिक करेंगे फिर यहाँ पर option दिखाई देगा create shortcut दिखाई दे रहा है तो इस पर आपको क्लिक कर देना है desktop पर send to desktop जैसे आप यहाँ पर desktop पर करेंगे तो यहाँ देखिए कि यहाँ पर यह जो फाइल है आचुकी है खेर यह एक app वाली फाइल है यहाँ कि साप्टवेर है आप कुछ other file भी चाहें जैसे कि माल जे कि यह ज इसलिके से आप किसी के भी computer PC पर आप जो है files को desktop पर ला सकते हैं बहुत ही आसानी से यदि आप कुछ और कुछ ना चाहते हैं तो नीचे comment box में अपने comment लिख दीजिएगा यदि ऐसे वीडियो चाहते हैं तो चलान को subscribe दिए और साथी वीडियो को लाइक करतीजिए